नमस्कार, प्रणाम। अगेन एक नया कैप्सूल डायबिटीज़ के लिए, डायबिटिक पेशेंट्स के लिए, शुगर लेवल जिनका अप डाउन रहता हो, Fatty liver हो, कॉन्स्टिपेशन हो, गैस हो, एसिडिटी हो, या डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, या लोअर बैक पेन हो, लंबर रीजन में कोई प्रॉब्लम हो, या सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस हो। बट ज़्यादा हम बात करेंगे Fatty liver और पेनक्रियास से रिलेटेड, जिसकी इंसुलिन की मात्रा बहुत कम सिक्रेट होती है। तो ये 7 मूवमेंट्स साथ साथ करें और सीख के फिर अपने आप करते रहें। और अगर किसी ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर देना ताकि अगली वीडियो आपको मिल सके। अगर किसी ने कुछ पूछना हो, कुछ क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट लिख दें, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। पहले में पैर सीधे करके बैठ जाना है और हाथ थोड़े पीछे रख लें, ऐसे रख सकते हैं या ऐसे भी रख सकते हैं पीछे की तरफ करके, और नीज की मूवमेंट करनी है ऐसे। इस मूवमेंट को आप 50 से 100 बार कर सकते हैं, थोड़ा फास्ट भी कर सकते हैं। ऐसे हाथ रख के 1 2 3 4 5 6 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 2 3 6 7 8 9 10 11 12 13 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 50 होगी। तो इस तरह से आप 100 टाइम कर सकते हैं। दूसरी मूवमेंट इसका काउंटर जो करेगी और पेट को और बैक को भी तैयार करेगी, तो बटरफ्लाई में ऐसे पैरों को आपने थोड़ा आगे रखना है, पंजों को ग्रिप कर लेना है, हल्की सी श्वास भरनी है और श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे नीचे चले जाना। जितना आप जा सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आपका फोरहेड लगे, पर लगाने की कोशिश करनी है day by day. Inhale up, exhale down, inhale up, exhale down, ऐसे 5 से 7 बार दोहरा लें। अभी हम दो दो तीन तीन बार ही करेंगे समय के अभाव के कारण। तो ये दूसरी एक्सरसाइज। तीसरा आसन पैर खोल के, इसको हम मेरु वक्र की फर्स्ट स्थिति और भूनमनासन की फर्स्ट स्थिति मानते हैं, पहली पोजीशन मानते हैं। तो पैर खोल दें मैट के कॉर्नर तक और अपर बॉडी को, लीवर रीजन को हमने पीछे की तरफ ऐसे ट्विस्ट करना है जितना हो सके। तो ये हाथ घुटने पे, थाई पे रख ले, पीछे वाला हाथ जितना पीछे हो सके पीठ की लाइन में तो एटलीस्ट हो, और कंधे पीछे की तरफ। ये लीवर पे पूरा प्रेशर आए, पेनक्रिया पे आए, पेट पे आए, लोअर बैक पे, गर्दन कंधे पीछे। थोड़ा सा रोकना है यहाँ पे, श्वास नॉर्मल चलेगी। फिर दूसरी तरफ।
राइट। तो इस तरह से जब पीछे जाएं तो श्वास बाहर छोड़ दें, बीच में आए श्वास ले लिया, फिर पीछे गए श्वास बाहर, फिर बीच में आए श्वास ले लिया, फिर पीछे गए श्वास बाहर। तो इस मूवमेंट को ऐसे श्वास छोड़ते जाएं और 10-10 बार कम से कम करें, 10 से 15 कर ले। तो जिनका पेट बड़ा हुआ है, Fatty liver है, पेट पे भी फैट चढ़ी हुई है, बहुत ज़्यादा चर्बी चढ़ी हुई है, पेट को कम करने का भी बहुत लाभकारी आसन है ये। भूनमन आसन का पहला नंबर और मेरु वक्रासन का भी पहली स्थिति। तो ये इस तरह से आप 5 से 10-10 बार कर सकते हैं। इसके बीच में अगर आपको लगे बैक में थोड़ा स्ट्रेन आ रहा है तो बटरफ्लाई में फॉरवर्ड बेंडिंग की थी, वो आप आराम से वैसे कि जैसे पहले की थी वैसे कर सकते हैं। तो बैक में स्ट्रेन नहीं आएगा, पेन नहीं आएगा और रिलैक्स रहेंगे। और फिर ऐसे ही पैर सीधे करके थोड़ा सा विश्राम बीच में, गहरी श्वास, श्वास पर ध्यान। चौथी मूवमेंट में पैर मिला देने हैं इसी में और वक्रासन करेंगे। वक्रासन में पहले घुटना मोड़ लें, राइट नहीं मोड़ा है तो राइट साइड ही कंधों को घुमा दें और लेफ्ट हैंड राइट के ऊपर से ऐसे पैर के पंजे पकड़ने को कोशिश करनी कि पंजा आपकी पकड़ में आए। नहीं आ रहा तो हाथ ऐसे नीचे रख सकते हैं, यहाँ भी नहीं आ रहा तो घुटना ऐसे पकड़ सकते हैं और ऐसे पीछे की तरफ घुमाना है आपको। तो लीवर पे प्रेशर आना चाहिए, Fatty liver तभी ठीक होगा जब थोड़ा प्रेशर आएगा, थोड़ी मसाज होगी, ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगा, ठीक से खाना जाएगा। लीवर को भी खाना चाहिए तो पीछे वापस ऐसे ही फिर लेफ्ट नी फोल्ड और लेफ्ट साइड से पीछे ट्विस्ट। इसमें ध्यान रखना है कि जिस तरफ आप ट्विस्ट कर रहे हैं उसी तरफ का पैर मुड़ा हो, या जो पैर मोड़ रहे हैं उसी तरफ ट्विस्ट होना है। तो हाथ ऊपर से पैर का पंजा पकड़ सकते हैं, नहीं पकड़ा जा रहा हो तो घुटने को ऐसे ऊपर से ग्रिप कर सकते हैं, गर्दन कंधे पीछे, धीरे से वापस। एक एक बार और करेंगे इसको। <clears throat> इसमें ऐसे भी आप कर सकते हो, पीछे घुमाया पहले, फिर घुटना मोड़ लिया और पैर का पंजा पकड़ लिया, गर्दन कंधे पीछे। अगर पैर का अंगूठा हाथ में नहीं आ रहा तो ऐसे एल्बो रख के ऐसे ट्विस्ट करना। बेसिक पर्पज इस पोर्शन को, लीवर वाले पोर्शन को पीछे की तरफ ट्विस्ट करना है। ऐसे पकड़ के भी कर सकते हैं। तो तीनों स्थितियों में से जो इसके आगे फिर फर्दर आगे एडवांस स्टेजेस है, अभी इतना ही। लेकिन वापस एक बार और लेफ्ट साइड से, पैर का अंगूठा पकड़े। इस आसन को कम से कम पाँच पाँच बार करेंगे तो असर आएगा, और डेली करेंगे तब, एक दिन करके छोड़ देंगे फिर नहीं। तो कोशिश करें इसे डेली करें। इसका काउंटर अगेन बटरफ्लाई बीच बीच में करते रहें। जब भी बैक पे प्रेशर आने लगे, ओ थोड़ा थकावट होगी, हल्का सा मसाज कर लें इसकी, और फिर आगे झुक जाएं, और आगे झुकना इसकी मसाज है। एंड रिलैक्स। पांचवा आसन है भुजंग आसन। <coughs> उससे पहले मकर आसन में थोड़ा विश्राम कर लें और हाथ कंधों के नीचे रखें ऐसे। श्वास के साथ धीरे धीरे ऊपर उठना है, ऐसे पंजे पीछे रहे, पैर खुले हों, जितना आप आराम से ऊपर आ सके, जरूरी नहीं कि ज्यादा आए, थोड़ा आ सके तो थोड़ा आए, नीचे जाए फिर धीरे से, तो श्वास भरते ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। इस आसन को पांच से सात बार आपने करना है, श्वास के साथ ऊपर, श्वास छोड़ते हुए नीचे। तो आपके लोअर बैक पे भी प्रेशर आएगा हल्का, लीवर भी यहाँ से स्ट्रेच होगा, डाउन, पेनक्रिया पे भी प्रेशर आएगा, नेवल पे भी, हार्मोन इम्बैलेंसेस में भी ये आसन बहुत लाभकारी है, हार्मोन सिक्रेशन बैलेंस में होती है। तो इसको पाँच से सात बार हमने करना है और तीन बार इसको कॉम्बिनेशन के साथ। ये फाइव नंबर था, सिक्स है शशांक। तो ऐसे ही पीछे जाना है, घुटने खुले खुले, घुटनों में फासला हो दोनों में, ताकि हमारा पेट बीच में ना आए, और आए तो थाई उसके बीच में रह जाए। फिर ऐसे ही भुजंग आसन में जाना है, यहीं से इनहेल और एक्सहेल, फिर इनहेल। इसको आप पांच से सात बार करें। अभी मैं दो या तीन बार ही कर रहा हूं। यहाँ पे थोड़ा विश्राम, रिलैक्स, पांच सात बार गहरी श्वास। नेक्स्ट मूवमेंट है, अब जैसे मैं वज्रासन में बैठ गया यहाँ से, तो अगर कोई वज्रासन में बैठ सकते हो तो वज्रासन में बैठो, अगर कोई वज्रासन में नहीं बैठ सकते तो वो किसी भी ध्यान के आसन में बैठ जाओ, in any sitting comfortable meditative posture. और अगर घुटनों की प्रॉब्लम हो, शशांक नहीं कर सकते या ये घुटने मोड़ के नहीं बैठ सकते, तो ये वाली प्रैक्टिस सात नंबर की आप चेयर पे बैठ के भी कर सकते हो। इतना सा ख्याल रखना है कि पीठ बिल्कुल सीधी हो, नाइन्टी का नब्बे का कोण बनाती हो। और बायां हाथ सिर पे रख लें पहले, फिर दायां हाथ थोड़ा सा हल्का सा सिर को दबाना, हल्का सा बिल्कुल, और गहरी श्वास भरते हुए, आंखें बंद रखते हुए मकार हमिंग तीन बार करेंगे हम। हाथ गोद में रख लें, रिलैक्स, शांत। एक मिनट साइलेंस। और फिर हाथ प्रणाम मुद्रा में उस ईश्वर का, प्रकृति का शुक्राना, थैंक्स, ग्रेटिट्यूड। आप सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और, और ये जो एक्सरसाइज की लास्ट में जो हमिंग वाली, अगर ज़्यादा देर ना हो, हाथों में दर्द होने लगे तो हाथ ऐसे गोद में रख के कर लें और इसको पाँच सात से शुरू करके इसको आप पाँच सात मिनट तक लेके जाएं। ये बहुत लाभकारी है। तो ये सातों के सातों एक्सरसाइजेज डायबिटिक पेशेंट्स के लिए, Fatty liver के लिए, एसिडिटी के लिए, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम के लिए, लोअर बैक पेन के लिए, सर्वाइकल के लिए, रिप्रोडक्टिव सिस्टम, हार्मोन इम्बैलेंस हो तो 7 मेजर बेनिफिट और माइनर इनके बहुत सारे बेनिफिट हैं। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई प्रॉब्लम को डिस्कस करते हुए। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, आनंदित रहें और इस वीडियो को औरों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी इसका लाभ पहुंच सके। धन्यवाद, प्रणाम।